Assalamualaikum आज हम ऐसा starter बनाने वाले हैं कि आपकी family और family members खुश हो जाएंगे थोड़ी सी chicken में बहुत सारे starter बन जाएंगे इसमें इसका नाम है chicken russian fingers chicken russian कबाब chicken russian cutlet तो हम खाते हैं ये कुछ अलग है recipe थोड़ी different है लेकिन हमने हमेशा की तरह आसान तरीके से बना कर बताई हैं, तो चलें बनाते हैं चिकन रशिन फिंगर्स, आपको स्टोर करने का भी सही तरीका बताएंगे, कि कैसे एक बार बना कर आप स्टोर करें, तो जबी भी घर में गैस्ट आए, या बच्चों को मन किया, या बड़ों को भी मन करता है, तो हम इसे फटा-फट से फ्राई करके खा सकते हैं, असलाम अलेकूम, वेलकम टो कुकिंग विद बेनजीर, मैं बेनजीर हूँ, और अगर आप सिंपल और आसान रेसिपीज ढून रहे हैं, तो आप बिलकुल सही जगे पर आए हैं, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार बोनलेस चिकन लेकर उसमें एक टीस्पून हमने अध्रकलसन का पेस्ट और हाफ टीस्पून नमक डाला था, बोईल करके इस तरह से श्रेट कर लिया है चिकन को, जिस पानी ने हमने चिकन को बोईल किया उसे फेंका नहीं है, जिसे हम स्टॉक कहते हैं, संभाल कर रखा है, यह स्टॉक है, हमने इसे संभाल कर रखा है, तकरीबन यह तीन चौथाई कप के आसपास होगा, हमने दो आलू भी ले लिये बड़ी साइस के, बोईल करके इन्हें भी ग्रेट करके रख दिया है, हमने 50 ग्राम के आसपास फ्रेंज बीन ली, छोटा छोटा कट किया, आधा कड़ाई हमने गरम करने के लिए रखा, इसमें हम घी डाल देंगे, तीन टेबल स्पून, यह जगे पर आप बटर या ओल इस्तमाल कर सकते हैं, घी गरम हो जाने के बाद हम इसमें जीरा मिला देंगे, एक टीस्पून, जीरे का कलर चेंज हो जाएगा, तो सारी सबजियां जो हमने आपको बताई, वो सब डाल देंगे, सबजियों को हमें अच्छी तरह फ्राइ करना है, तीन से चार मिनिट तक फ्लेम हाई करके, सबजियों को तीन से चार मिनिट पकाने के बाद, एक टीस्पून भरकर अद्रक लसन का पेस्ट मिलाएंगे, साथ में एक हरी मिर्च को भी भून लेंगे हम, तो से तीन मिनिट लग जाएंगे हमें, अद्रक लसन और हरी मिर्च भुना गए हैं, आधा कप भर कर मैदा मिलाएंगे, 60-70 ग्रैम होगा, वजन से देखे तो, यह पॉइंट पर फ्लेम को हमने बिलकुल लो कर दिया है, लो फ्लेम पर चलाते वे हमें कम से कम, 6-7 मिनिट मैदे को भुनना है, फ्लेम को ज्यादा हाय ना करें, वजना मैदा जल सकता है, लो फ्लेम पर पेशन्स के साथ इसे भुनना है, मैदे को हमने बहुत अच्छी तरह भुन लिया है, फ्लेम को लो ही रखा था, जो चिकन स्टॉक हमने आप ही रखेंगे और इस तरह से इसे चलाते रहेंगे, हम इसमें चिकन डाल देंगे, जो हमने बॉल करके श्रेट करके रखी है, साथ में आलू भी मिला देंगे, बॉल किये हुए, कुछ मसाले मिलाएंगे, ये चाट मसाला है, एक टीस्पून, हाफ टीस्पून सा फिद तो बाद में हम टेस्ट करके आइड करेंगे, फ्लेम को लो रखके सारी चीजों को अच्छी तरह से मिक्स करना है, दोस्तों हमारे काफी सब्सक्राइबर्स की फर्माईश थी, कि हम आपके लिए रिटिन रेसिपी लेकर आएं, तो आपकी फर्माईश को मद्दे नजर जिसका नाम है www.cookingwithbinazir.com, वहाँ आपको रेसिपी की वीडियो तो देखने मिलेगी ही, साथ ही साथ इंग्रीडियन्स की लिस्ट और बनाने का पूरा तरीका भी मिलेगा, वो भी बिलकुल फ्री में इसका कोई चार्ज नहीं है, तो कर दीना हमने आपकी फर्माईश हराधनिया डाल देंगे, काफी सारा कट करके, यह पॉइंट पर नमक को जरू टेस्ट करें, हमने यहाँ पर वाइट पेपर पाउडर यूज की है इस रेसिपी में, काली मिर्च का पाउडर भी इस्तमाल किया जा सकता है, अविलेबल नहीं है तो, फ्लेम को बन करके, हम इ सेवाइयों से कोट किया जाता है, तो यह उपर से बहुत ही अच्छे और कृस्पी हो जाते है, हातों से हमें क्रश कर लेना है, सेवाईयों को, हमारा मिक्सचर भी थंडा हो गया है, बोल में हमने निकाल लिया था, थोड़ा हातों को हमने ग्रीस कर लिया था पहले, अए ल मैदा लिया है हमने एक प्लेट में मैदे से पहले रोल करेंगे ऐसा करने से जब हम अंडे की इस पर कोटिंग करेंगे तो अच्छी तरह से अंडा इस पर चिपकेगा फिर इन्हें अंडे में डिप करेंगे थोड़ा सा नमक डाल कर एक अंडे को भी हमने बीट किया है सिवहीं उसे कोट करेंगे यह फ्राय करने के लिए और स्टोर करने के लिए भी रेडी है बताएंगे आपको किस तरह इने स्टोर करें एक महिने तक फ्रीजर में यह खराब नहीं होते इतने मिक्शर में हमने तकरीबन 35 रश्यन चिकन फिंगर्स बना कर तयार किये हैं इन्हें इसी तरह जैसे हमने रखा है इसी तरह हमें फ्रीज कर देना है तीन से चार घंटो के लिए थोड़ा हमने दूर दूर रखा है आपस में चिपका कर नहीं रखा है उसके बाद हम आपको बताएंगे कैसे स्टोर करना है पहले इसी तरह इने फ्रीज करना है तीन से चार घंटो के लिए तीन से चार घंटा फ्रीजर में रखने के बार ये बहुत अच्छे हाड हो गए है इन्हें आप मन चाहे जिपलोक बैग में या टाइक कंटेनर्स में स्टोर कर सकते हैं अब ये आपस में चिपकेंगे नहीं बिल्कुल ओल को हमने अच्छी तरह से गरम कर लिया है बाद में फ्लेम को मीडियम किया है मीडियम फ्लेम पर हम इने गोल्डन ब्राउन करके निकाल लेंगे अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है निकाल लेते हैं अच्छा सा गया है